लोटस आयर्वदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे नावी के ऊपर पेट में दर्द क्यों बुता है तो चले आए शुरू करते हैं आज के वीडियो आपने ध्यान दिया होगा कि कई बार ज्यादा सरीरी गद्विदी करने या कुछ भारी उठाने के करण नावी के ऊपर पेट में दर्द होने लगता है दर असल ऐसे में पेट पर अचानश दबाव पढ़ने के करण नसों में खिचाव आ जाता है जिस करण पेट के उपरी हिस्से में तेज दर्द होने लगता है इसके करण ठीक से खड़े हो पाना या बैट पाना तक मुश्किल हो जाता है ऐसे में अगर आप कुछ घरेली उपायों को ट्राई करते हैं तो इससे आपको इस समस्या से जल्द रहात मिल सकती है वहीं इस समस्या के कुछ आंतरिक कारण भी हो सकते हैं जिस पर शुरुवात से ध्यान देना बहुत जरूरी होता है तो जानिये नाभी के उपर पेट में दर्द क्यों होने लगता है नाभी के उपरी इस्से में दर्द होने के कई कारण हो सकते हैं इसका कारण पेट में इनफेक्शन पत्री की समस्या acidity या gastro-osophagal reflex disease से ग्रस्त होना भी हो सकता है मैं इस समस्या के कुछ घरिली उपाई बता रहे हैं जिससे आप अपने आपको ठीक कर सकते हैं कि पहला उपाई काला नमक और अजबाई तवे पर आधा चमच अजबाई दो चुटकी हींग और दो चुटकी काला नमक भूल लें आप इसे पीश कर इसका चूरन भी तयार कर सकते हैं इसे गुंगुने पानी के साथ सेवन करें अगर आपको गैस के करण पेट में दर्द हो रहा है तो इस नुस्के से आपको कुछी देर में आराम मिल जाएगा गर्म सिकाई होगी फायदेबान अगर भारी बजन उठाने से नस खिचने के करण आपको पेट के उपरी हिस्ते में दर्द हो रहा है तो इस गर्म सिकाई से आपको रहात मिलती दिख सकती है यह दर्द और अकड़न से रहात देगा जिससे आपको दर्द में जल आराम मैसुस होने लगेगा आजमाईन के तेल से मसाज अगर आपको दर्द काफी जादा है तो इसके लिए आप तेल मसाज की मदद ले सकते हैं इस नुस्के के लिए आप दो चम्मच अजमाईन को थोड़े से सरसों के तेल में डाल कर गरम कर लें आप चाहें तो इसमें लैसुन की कलियां और हिंग भी डाल सकते हैं यह सबी चीजह पीट दर्द से रह तर्षां में मदद कर सकती हैं हलके हाँ से इस तेल से मसाज करें यह बात का ध्यान लके मसाज तेज नहीं करनी है तो यह सिलूली करनी है विकाज आपके नस खिच कई होगी तो वह नस इदर से उदर हो सकती है इसके लिए सुनूली करें या कोई नस्का जानकार अगर आपके पास आपके सरकल में है उसको बोला करके उससे आप माली साप करा सकते हैं अनार और कालनामक डाल कर सेबन करने से पेट दर्दांव और असेडिटी समस्या से जल्द रहात मिलती है इसका सेबन कब्ज और गैस की समस्या से भी स्वर्फम सर्फ़ आता है टो यह तैंने हमारा आज का वीडियो त् konk потому करके बता है और चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें धन्वाद